यहां पर एक रोट सेट जो बीदर में है मैं सर्प्राइजिंग हूँ जो यह जश्ट पर कमपॉंड वाल के लिए इन लोगों ने कितना पैसा खर्च करें देखिए यह तो बीच-बीच में स्ट्रेंद के लिए देश हुए दो कॉलम्स हाजाएंगे और दूसरी बात जो है कमपॉंड वाल के लिए उन्होंने कॉलम्स तो दाले हैं हम नॉर्मली क्या करते हैं इट दालते हैं या फिर इट से बानते हैं डबल 9 इंच का इट दालते है फिर बाद में 6 इंच का दिवार लेते हैं तो इन लोगों दिवार तो छोड़िए इननों दो पूरा compound wall जो है पूरा complete reinforcement ओभी इस तरह से in between और एक ऐसा दर्या से बनाए सो है वह देखिया मैं इसका detail बताता हूं और उपर से लेंद भीम तक लिए है उनों लोगे ने for equal distribution of the compound maybe the height of the compound wall is somewhat big but कितना reinforcement इन लोगों ने use करते है देखिये और दूसरी बात जो है इसका मैं detailing देता हूं इनों use करें बारे में बारे में बारे में बारे में याने कि one two three four five six six और जो है यह श्टिरप्स जो है नव इंच का स्टिरप्स का स्टिरप्स से देखिये 8 mm और विते spacing of I think seven inch seven inch spacing देखिये उन्हों use करें देखिये 7 inch का जो इस तरह इतना मजबूदी से बांदा जाता है यह पुर्स का compound wall देखिये और यह बीम जो प्लिंट बीम है यह निकि ग्राउंड लेवल पर बीम है वो जो है विट में 9 inch sorry 6 inch plus total 9 inch हो जाएगा और यह जो है 15 inch आजाएगा अल्मोस्ट तो यहां तक तो 10 inch है तो करीब 10 inch बोले तो भी करीब 15 inch हो जाएगा वो यह फिर 12 inch का हो जाएगा चो अब और यह भी सेम प्लिंद बीम के लिए भी उनूं कवरिंग दिया गया है तिरप स्पेसिंग जो 7 inch आल्मोस्ट तो इन दीस वे खमपोंड वाल बांद जाता है